बाई लाइन का साथ माँ वन सिमेंट सदा सुरक्ष अंतर राष्ट्रे स्तरको नेपाल को नमबर वन सिमेंट नमस्कार मौ कृति भाट्राई तपाई जनता टेलिवीजिन हेरी रोहन भाय को सा योहो कारिक्रम बाई लाइन बाट संचार संजाल को राष्ट्रिय शरीर बनाऊंचों र बोली रहनचों देश वाक्य जन भावनामा सदर मुकाम र सुदूर भन्ने शब्द हो दैना मुलुक को माटो जहां छोय पनी राष्ट्र एके चोटी जागरूख होंच यो दूरी बिहिन आचरन नही सबाचार हो राष्ट्रिय सभा निर्वाचन मा आज मतदान संपन्न भाय को छा मतदान संपन्न भाय संगई अब कही समय मा नतीजा समित प्रकाशित हो दैश पहीलो पटक देश मा राष्ट्रिय समसद संगई प्रदेश समसद हरुपनी स्थापना हुन लागे काशन। केंद्रिय समसद मा पनी लामव समय देखी दुबै तहको समसद स्थापना हुदेशा। प्रतिनिदी सवा प्र राष्ट्रिय सवा। तियुसंग प्रत्तिक प्रदेश मा छुट्टै सात उटा समसद्त हुने नैशन। सबै समसद हरुको अधिवेशन बसन समसद भवन हरुको आवश्यक्त पर्षा। अहिले देश मा केंद्रिय समसद समेथ भाडामा बसेको अबस्था श। प्रदेश का राजधाने को तो अहि समसद भवन निर्माण को तयारी। यही प्रसंग आज़को कारिक्रम बाइलाइन मा। पुरा हुने तब कीकुरा कारेन वाइन मा समेत आउन सके को चैना। अहिले देही बानिश्वर को अस्थाइम काम मा प्रतिनिधी सभा राष्ट्रिय सभा को बैठक बसने तयारी हुदैशा। को सरी हुदैशात तयारी। हेर नुहोस यह रिपोर्ट। मरमत को प्रस्ताब आए पची बैठक काहां र कसरे राखने भन्ने अन्योल भाय को थियो। चीनिया प्राभेदिक टोली नेपाल आय पची समसाद सचीवालाय र शारी विकास मोंत्रालाय विज किये गर्ने भन्ने अन्योल भाय को बेला तीन चरण मा मरमत गर्ने सहमती हुना लागे को हुँ। ततकालीन राजा बिरेन र साहा को आगरहमा चीन सरकारले 2048 सालमा निर्माण गरेको समिलन खेंद्रमा देखी समिरां सभाको बैठक वजदे आय को सा। जबाब सम्चत सचिवालाय र सहरी विकास मंत्राले लाई दिये को सा। सम्चत सचिवालाय ले पहिलू समिरां सभा देखी सहरी विकास मंत्राले संग भावन भाडामा ले बैठक संचालन गर्दे आय को सा। चीनली बहुन मर्मद न गरी प्राभिदिकर आर्थिकरुपना आफई मर्मद करना नोसकीनी सोचिवालाई कुभनाई छा सभालाई पूरे खाली करे रहते पनी त्यो दिने इस्तिती मेले चाहि देख्या छाई न वीकल्प खे भाय बना चाहि दिने शक्येला रत्यो बहुन को आयू बढ़ाऊन शक्येला अहले को इस्तिती मा चाहिए अमिसे अरू बहुन न गरी कारण न है अब उने पाट-पाट ह तुम्हा आली संपन्ण गर्णा सगनु भाइने ते यह ज़े अन सरको आमरो वीज़ वीजमा अधीशन अरू गियाप होंच, ती वेलामा ते यह ज़े गर्णा सकींच अनर तीन चरणा को खुरा गरीएक। प्राविदिक संग आगरह गरेक। दो आउल लियार चलाई रहे पावस्ता आवो त्या माटवा पनी अरकठाम शार ने वाहने बिकलप दिये पची आप आय पची न आमले ती अमरमत गरना शगने उन न अत्रम अने जे शाते से माईं आमले न चाँदा न चाँदाई पनी चलाऊन पार रहे पुछाए न आमले नेपल सरकार्ष नंग आमरो बहुन बनावन परे वनारा आमने बारम बार आमरो सभा मुझी उने विला आमने बारम बार अंडोध करें आमने सरकार को तर्फवा आट चाहिए अब तेसमा थे खासे चांस दिये को देखिया ना चिनियः प्रावेदिकली चरन बत दक कामगरदा प्रफिना बार आमने बार आमने बारो आमने चाहिए अबार आमरो सबनावन परे आमने ना थे खासे को दा हाः ना चिनिया प्रावे दिकले चरण बद्ध काम गर्दा प्रतिनिदी सबा बईटक बसने त्वायरी मरहेको केंद्रको मुख्य हल्लाई कम्तिमा एक वर्षको समय चाहिने बताये काशन। प्रतिनिदी सबा र नूप्षय हल्मा राष्य सबा संचालन का लागी सचिवालाई का अधिकारी बताये बताये बिगत्मा सचिवालाई ले आफने भावन बनावने भन्दै पटक पटक ग्रिहकारे गरे पनी तेसले ठोस रूप नलिदा भाड़ा कै भर्मा संगिय सब्सने सचिवालाई ले वार्षिक 10 प्रतिसत बढ़ने गरी समिलन केंद्र का लागी बार्षिक 15 करोड भाड़ा तिर दे आयकोशा एदि बेला बिगत्मा समिदान सबा बैटक बसने गरीकों मुल हल्मा प्रतिनिदी सबा र नूप्षय हल्मा राष्य सबा संचालन का लागी सचि वालेले धमाधम तो आरी गरीले कुशा साते उटा प्रदेश मा समसद भवन हरू अस्थाई रूपमा तयार पारिये काशन। प्रत्तेक प्रदेश मा मुख्य मंत्री कारलोय सहीत मंत्रालाई हरू को ब्यवस्था गर्णू पर्नेशा संगई मुख्य मंत्री रो प्रदेश मंत्री हरु को आवास को वेवस्ता पनी गर्णू पर्णे छा अहिले प्रदेश का मुकाम हरुमा आवास रो मंत्राले का भवन हरु खोजना भईर है को धम्मा धम को यो प्रसंग गेंद्रिय संग्सत पुराने भवन मा बसने भणिये पनी प्रदेश का लागे मंत्राले र संग्सत भवन को खोजी भईर है कोशब प्रदेश नमर एक मा कुन कारले भवन मा कुन मंत्राले राखने भणिये टुंगो लागे कोशब एक नम्मर प्रदिश को संक्सत बिराटनगर को सरकारी भवन लाई पनाई एकोशा जुन आबस्रिक सुविदा संपन्न नभय पनी काम चलाव रुपमा तयार पारी एकोशा अस्ताई राजधानी बिराटनगर मा मुख्य मंत्री सहित साथ ओटा मंत्राले रहनेशन टुंगो लगायेका मंत्राले मा मुख्य मंत्री को कारेले चेत्रिय किर्षी निर्देशनाले को भवन मा हुनेशा तेस्ताई चेत्रिय खाद्य प्रविदी तथा गूण नियंत्रन को कारेले मा आंतरिक मामिला तथा कानुन मंत्राले रहनेशा ए शगी चेत्रिय पसु निर्धेशनाले मा इस्तापना गरियेकु प्रमुक उपप्रमुक कु कारैले सुरस्या लगायत का विभिनक कारली चेत्रिय सिचाई निर्धेशनाले को भवन मा शारी एकुष सबई कार्यले का लागी सरकारी कार्यलेने ब्यवस्तापन करेको एक नमर प्रदेसमा अहिले मंत्राले राखिने ती भवनको रंग रोगन, मर्मत संभार तथा प्राविदिक ब्यवस्तापन को तयारी युद्ध इस्तर्मा भईरेकोश उता दुई नमर प्रदेसमा भने सात ओटा मंत्राले का लागे भाडाको पुराना घर सहित को बेपस्तापन करिये कोश मुख्य मंत्री तथा मंत्री परिशत को कारेले आंतरिक मामिला तथा कानुन मंत्राले आर्थिक मामिला तथा भावतिक योजना मंत्राले जनकपुर चुरोड कार्खाना परिशरमा राखने निड़े करिये कोछ प्रदिस पर्मुक सचीब राजिस्वर मान सिंगहा को अधक्षेता मा बसे को कारले पर्मुक हर को बैठेकले मंत्राले का लागी भावन बेवस्तापन करेको हो प्रदेश दुई का मुख्य सचीब राजे सुर्मान सुगहले प्रदेश का सबी मंत्राले का बेबस्तापन का काम भैरे को बतावनु भाय। चार वड़े के पितर वांचा तीन वड़े बाईर। यो सवकारी कारेले मैला बिकास कारेले ख्रिसी तीन वड़े जनस्वास्ता ख्रिसी वें। बैट्यकले जिल्ला जनस्वास्ते कारेले भावन मा सामाजिक बिकास मंत्राले, खानेपानी तथा सर्षपाई डिविजन कारेले मा भावतिक पुर्भाधार मंत्राले, जिल्ला महिला तथा बालबाले का कारेले मा उद्योक प्रेचन तथा बातावरन मंत्राले राकने नि आबस्यक बेवस्ता मिलावने निरिदेशन दिये कुछ एता तीन नमर प्रदिस को अस्ताई मुकाम हेटवडामा प्रदिसिक सरकार का लागी सात उटे मंत्राले का भवन हरु तयार करी इस्तापना करिये कुछ तीन नमर प्रदिसमा रहने प्रदिस पर्मुक को कारेले, प्रदिस सचिबाले भबन तथा संपुन प्रदिसिक मंत्राले को भबन सरकारी कारेले मा बेवस्तापन गरिये कोश जिल्ला समन्ने समितिको कारेले हेटवडामा मुख्य मंत्री तथा मंत्री परिशत को कारेले इस्तापना गरिये कुछ तरह मंत्री परिशत कारेले का सचिब रमिस सिभाकोटी को संग्योजकत्तमा गठीत चार सदस्य मंत्राले तथा भवन बेवस्तापन समितिले तीन नमर प्रदेसमा रहनी सातोटे मंत्राले को बोड राखिये कुछ आनतरिक मामिला तथा कानुन मंत्राले साभिक को जिल्ला सिच्या कारेले मकुआन पूर्मा इस्तापना गरिए कुछ तेसे गरी सामाजिक बिकास मंत्राले हेतवडा इस्तित छेत्रिय स्वास्ते निर्देसनालेको भवन मा राखिये कुछ उद्योक प्रेटन बन तथा बातावरण मंत्रा लेलाई छेत्रिय बन निर्दिशनालेको भवन हटायर बेवस्तित गरियेको छाभने आर्थिक मामिला तथा योजना मंत्राले डिविजन सहकारी कारेलेको भवनमा राखिये कोशब पवतिक पुरवाधार मंत्राले र भुमी ब्यवस्ता कृषी र सहकारी मंत्रालेलाई सरम कारेलेको पास तल्ले नया भवनमा रिस्तापना करिये कोशब अहिले प्रत्तिक प्रदेश का अस्थाई मुकाम का अगला र आकर्षक भवन हरू मंत्रालाई र समसद भवन मा परिणत हुने भार काशन। कुन प्रदेश को कस्तुछ अवस्था हामी लियर आउने छों। तरा अहिले छोट वस्वाम। प्रदेश का मुकाम हरुम बद्धे कुने विवाद नभायको र स्थाई मुकाम का रूपमा रहने संभावना रहको एक मात्र प्रदेश राजधानी हो प्रदेश नमबर चार को राजधानी पोखराई। पोखरामा स्थाई रूपमाने प्रदेश का लागी चाहिने सम्रचना हरुको भवन खोजने क्रम जारी नएछ। त्यस लगायत अन्य छवटा प्रदेश को राजधानी अहिले को अस्थाई मुकामाने रोहन छ वा अन्यत्र सारिन छ यकीन हुन सकेको छईना। तरपनी अहिले सबाई जसु राजधानी बनाईये का ठाउं का अगला रा आकर्शक भवन हरु प्रदेश का लागी आवश्यक सम्रचना बनने तयारी बाचन। प्रदेश नमर चार को अस्थाई राजधानी पुखरामा कारेले भवन खजने रा निर्मार तथा मर्मत गरने कामले दिप्रता पाए कुछा। तेटी मात्र हैना प्रदिस नमर चार को प्रदिस मा गठन हुने मंत्राले का लागी पनी कारेले भबन तोकी सब ये कुछा। प्रदिस मा कार्यकारी अधिकार चलावने मुख्य मल्त्री का लागी, पुखरा को पार्दी इस्तित, सी विकास तालिम क्यंद्र का लागी बनाई को भवन प्रदिस पर्मुक को कारेले का रुपमा प्रियोक गरीने भाय कोशा। प्रदिस का मंत्राले का लागी, आवस्तिक पर्दिस पर्मुक क्यारी ने भाय कोशा। प्रदेश प्रमुक रहे को भबन रुपंदी व्यापार संगले पनी प्रदेश प्रमुक रहे को भबन रुपंदी व्यापार संगले पनी प्रदेश प्रमुक रहे को भबन रुपंदी व्यापार संगले पनी प्रम रहे को भबन रुपंदी व्यापार संगले पनी मुक्य मंत्री तथा मंत्री प्रिशत कारेले का सचेब प्रदीव राज कनेले बतावन भाया प्रदेश नमर साथ को मुकाम राजदाने धनगडी माँ आज करिशी भूमिशुदार तथा स्वाकारी मंत्राले रा आंतरिक व्यास्था तथा कानुन मंत्राले को कारले माँ बोर्ड राखने कामब यह स्वार्थ यह बंदा अगारी काम भाथे न भन्निवाए न बिभिन्ना आपनों बसे की बसस्थाल बड़ा गिर्यकारे हरु भायरास खासगर्णा प्रकिर्यागत काम हरु तर आज दुयोडा थप मंत्राले लाई ब्योस्थित गर्नी काम भाथा अब अब अज समुचि मंत्राले हरुचे निती बनावने निती को कार्ने न गरावने अनुगमन र मुल्यांकन गर्ने प्रदेश माथात का सबय प्रदेश माथात भने माईले प्रदेश माथात रहने कारले निकाय हरुको अनुगमन गर्ने निकाय अपनी भावनाले पछी मंत्री मंडल अब ततक आंतरिक मामिला तथा कानुन मंत्राले का सचिब कही दिन अगी धन्गडी मा पुगी सके का छन भने भमी वेवस्ता किर्षी तथा सुहकारी मंत्राले का सचिब भुदबार धन्गडी पुगे का छन प्रतिक प्रदेश का राजधानि मा स्थाई सम्रचना बनावनो पुर्व प्रदेश को राजधानी स्थाई रूपमा निर्क्योल हुनु जरूरी छा। तर स्थाई राजधानी को नड़ाई गरने अधिकार तेस प्रदेश का सामसद लाई छा। समसद को दुई तिहाई सदस्य हरूले करेको नणए अनुसार प्रदेश को स्थाई राजधानी क्रायम होने छा। तर नणए तेती सहज भने छहीना। हरेक प्रदेश का प्रत्तेक ठुला भनिये का शहर राजधानी बनन लालाई छन। सबैलाई चित्त भुजनी राजधानी बनाऊना सहज छहीना। अनी तेस्पछी मात्र हो स्थाई सम्रचना निर्माण को तयारी करन सकीने। आजको सामागरी निर्माण सहयोगी सहकर्मी। शिव लमसाल र राधिका जोशिलाई धनेवाद। आजलाई बाईलाईन को यू प्रस्तुती एती। बाईलाईन अर्थात जिंबेवार पत्रकारिता। हामी अविराम अनुकरणिय अभ्यास माँ छों। तपाई जनता द्वारा जनता का लागी प्रसारित जनता टेलेवीजन हेरी रहनु होस। नमस्कार। पाई लाइन का साथ माँ वान सिमेट शदासुराज़ को नेपाल को नमबर वन सिमेट।